नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है beatxp flux smartwatch जो हाल ही में लॉन्च हुई है अमेज़न पे और आपको मिलती है केवल वन थ्री डबल नाइन में। हालांकि इसकी प्राइस कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन अगर आपको smart watch one five double nine या उसके अंदर मिलती है तो काफ़ी बढ़िया डील है। यह है कॉलिंग स्मार्ट वॉच और इसमें कॉलिंग रेंज है 10 मीटर, मतलब कि आपके फोन और स्मार्ट वॉच के बीच में 10 मीटर या उससे कम का अंतर होगा तभी आपकी वॉच में कॉलिंग का फीचर काम करेगा। तो ये स्मार्ट वॉच दिखने में काफी अच्छी है, राउंड डायल के साथ आपको मिल जाती है। हालांकि वेट काफी लाइट है, ओनली 45 ग्राम। रीजन है ये जो बॉडी है प्लास्टिक की है, लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी सॉलिड और स्टडी है। साइड में है एक मेटालिक बटन जो है क्राउन बटन, जिसे आप प्रेस भी कर सकते हो और इसे घुमा भी सकते हो। बैक की बात करेंगे तो बैक में है two pin charging slot, S P two and heart rate sensor, ये है स्पीकर और ये है माइक। जो स्ट्रैप्स है सिलिकॉन के हैं 22 एम एम के, जो काफी अच्छी क्वालिटी के हैं। ऊपर में है एक मेटालिक बकल और दो स्ट्रैप्स होल्डर। आप इन स्ट्रैप्स को रिमूव भी कर सकते हो। रिमूव करने के लिए आपको इस पिन को नीचे की ओर खींचना है और इसे बाहर करना है। इंसर्ट करने के लिए आपको नीचे के होल में पिन को अलाइन करना है, फिर ऊपर वाली पिन को नीचे खींचना है और होल में अलाइन करना है ऊपर में, इस तरीके से। बात करते हैं Battery और Charging की, तो आपको इस तरीके से अटैच करके इस वॉच को चार्ज करना है। इसमें है थ्री हंड्रेड एम एच की Battery. इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे टू our, आपको मिलेगा सेवन डेज का बैटरी बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करोगे तो आपको मिलेगा टू डेज का बैटरी बैकअप। Charging करने के लिए आप पांच वोल्ट या दस वोल्ट का चार्जिंग अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की बैटरी लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो यूएसबी पोर्ट होता है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो, या आप अपने पावर बैंक से भी इस वॉच को चार्ज कर सकते हो। इस स्मार्ट वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा बैटरी बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है, मैं करूंगा इसे स्विच ऑन। तो उसके लिए आपको इस बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। तो जो स्मार्ट वॉच है स्विच ऑन हो चुकी है। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर पर जाकर इसे आपको डाउनलोड करना है, जिसका नाम है BeatXP ट्रैक। तो इसे डाउनलोड कीजिए, आपको इसे करना है ओपन, एग्री कीजिए, इंडिया। आप फेसबुक, जीमेल आईडी या किसी भी ईमेल आईडी का यूज करके लॉगिन कर सकते हो। हम करेंगे ईमेल का यूज करके, तो आपको ईमेल पे टैप करना है। वेरिफिकेशन कोड लॉगिन पे टैप कीजिए। आपको अपना ईमेल आईडी एंटर करना है। इसके बाद गेट वेरिफिकेशन कोड पे टैप कीजिए। आपके ईमेल पे जाएगा एक ओटीपी, आपको उस ओटीपी को एंटर करना है, फिर करना है लॉगिन। आप यहाँ से अपनी प्रोफाइल फोटो सेट कर सकते हो। इसके अलावा आपको अपना निकनेम सेट करना है, जैसे कि मैं सेट करूंगा ES Techno, आप कोई भी नाम टाइप कर सकते हो। इसके बाद आपको अपना जेंडर सेट करना है, मेल फीमेल। नेक्स्ट पे टैप कीजिए। आपको अपनी बर्थडे सेट करनी है, मंथ, डेट और ईयर। उसके बाद आपको यूनिट में मैट्रिक सेट करना है। नेक्स्ट आपकी हाइट सेट कीजिए सेंटीमीटर में, आपका वेट केजी में। नेक्स्ट डेली आपको कितने स्टेप चलने हैं, तो आप जो डेली स्टेप गोल है यहाँ से सेट कर सकते हो। नेक्स्ट फिर आपको जाना है डिवाइस में और यहाँ पे है ऐड डिवाइस, उस पर टैप कीजिए। आपकी वॉच होनी चाहिए switch on. While using the app पे टैप कीजिए, सेटिंग्स पे टैप कीजिए, अलाउ ऑल द टाइम कीजिए, बैक जाइए, अलाउ कीजिए, फिर से अलाउ कीजिए। आपको वेट करना है, यहाँ पे आपकी वॉच का नाम शो करेगा BeatXP Flux, इस पे टैप कीजिए। आपकी वॉच में टिक पे टैप करना है, स्किप कीजिए। इसके बाद आपको मिलेगा एक पेयर करने का पॉपअप, आपको पेयर पे टैप करना है। इसके बाद आपकी वॉच में कॉलिंग का फीचर ऑन हो चुका है, मतलब कि अब आप अपनी वॉच में भी कॉल को रिसीव कर पाओगे। सबसे पहले है वॉच फेस गैलरी, तो आपको इस पे टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे अलग अलग कैटेगरी, जैसे कि dynamic, exercise, business, machinery, simple, illustration. तो आपको जिस कैटेगरी में से ऑनलाइन वॉच फेस को डाउनलोड करना है, आपको उस कैटेगरी के सामने मोर लिखा होगा, उस पर टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे 200 प्लस वॉच फेसेस। मान लेते हैं मुझे डाउनलोड करना है डायनामिक में से, तो मैं मोर पे टैप करूंगा। डायनामिक यानी एनिमेटेड एनिमेशन यहाँ पे आपको शो करेगा वॉच फेस में। तो आपको जिस वॉच फेस को डाउनलोड करना है, आपको उसके नीचे जो लिखा होगा सिंक, उस पर टैप करना है। तो मैं करूंगा इसे सिंक पे टैप करके। तो इस तरीके से आप किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। जो वॉच फेस है अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हो। अगर आपको अपनी खुद की फोटो सेट करनी हो तो आप वो भी कर सकते हो। आपको कस्टम फेस पे टैप करना है, कस्टम फेस पे टैप कीजिए, बैकग्राउंड पे टैप कीजिए और यहाँ पे कस्टम बैकग्राउंड पे टैप कीजिए, एल्बम को ओपन कीजिए। आपको जिस फोटो को सेट करना है आपको उस फोटो पे टैप करना है। मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं इस पे टैप करूंगा। आप इसे क्रॉप कर सकते हो अपने हिसाब से। फिर आपको करना है डन। क्लॉक स्टाइल के लिए आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, एक होता है एनालॉग जिसमें आपको पॉइंटर और जो स्केल है उसे चूज करना पड़ता है, इस तरीके से कंफर्म कीजिए। या फिर अगर आप यूज करना चाहते हो डिजिटल, तो डिजिटल पे टैप कीजिए। इसके बाद जो टाइम का कलर है आप उसे सेट कर सकते हो। फिर आपको करना है कंफर्म, और ये जो टाइम है आप जहाँ पे चाहे वहां पे प्लेस कर सकते हो अपने हिसाब से, इस तरीके से। फिर आपको यहाँ पे मिलेंगे चार एलिमेंट्स जिन्हें आप शो कर सकते हो अपने वॉच फेस पे, steps, heart rate, calorie, distance. मैं यहाँ पे शो करूंगा दो स्टेप्स और डिस्टेंस। आप इनके भी कलर को चूज कर सकते हो। फिर आपको इस तरीके से इन्हें प्लेस करना है अपने हिसाब से। आप इन्हें कहीं पे भी प्लेस कर सकते हो, जहां पे प्लेस करना चाहो वहां पे। फिर आपको करना है सिंक। इस तरीके से आप अपने किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो वॉच फेस पे। तो जो फोटो है सेट हो चुकी है, आप देख सकते हो। आप अपनी वॉच में एक साथ थर्टीन वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो। हालांकि उसमें से केवल जो लास्ट वाला वॉच फेस है वही चेंज होता है, बाकी वॉच फेस फिक्स होते हैं, आप उन्हें चेंज नहीं कर सकते। आप अपनी वॉच के जरिए भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। आपको वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है इस तरीके से और फिर इनके बीच में स्विच करना है। जिस वॉच फेस को आपको सेट करना है आपको उस पर टैप करना है इस तरीके से।
आगे है नोटिफिकेशन, तो इस पर टैप करके इसे ओपन कीजिए, कंफर्म कीजिए। BeatXP ट्रैक को ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए, फिर से उसे ओपन कीजिए। एसएमएस के लिए इसे ऑन कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए। इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है आपकी वॉच में, आपको उन ऐप्स को ऑन करना है। इसके अलावा यहाँ पे आपको मिलेंगे कई सारे ऐप्स जो आपके फोन में अवेलेबल है। इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है आपकी वॉच में, आपको उन ऐप्स को भी ऑन करना है यहाँ से। इसके बाद है Incoming Call, तो जो भी आपके कॉल्स आएंगे आपके फोन में, अगर आपको देखना हुआ आपकी वॉच में भी, तो आपको इस पे टैप करके इसे करना है ऑन, कंफर्म, परमिशन को अलाउ कीजिए। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो कॉल आ चुका है, इस तरीके से आपको मिलेगा कॉल का प्रीव्यू, कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो करेगा। आपको मिलेंगे यहाँ पे दो ऑप्शन, आपकी वॉच में होगा केवल Vibration, रिंगटोन नहीं बजेगी। और अगर आपने इसे एक्सेप्ट कर लिया तो आपको मिलेंगे यहाँ पे चार ऑप्शंस। आप यहाँ से कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो आइकन पे टैप करके अप या डाउन। यह है कॉल को स्विच करने का ऑप्शन, तो जो कॉल है अब चल रहा है वॉच में, अगर आप चाहते हो कॉल चले फोन में तो आपको इस पे टैप करना है। जो कॉल है स्विच हो चुका है फोन में, अगर आपको वापस आना है वॉच में तो इस पे टैप कीजिए। इस तरीके से आप कॉल को स्विच कर पाओगे, watch to phone, phone to watch. ये है माइक को म्यूट करने का ऑप्शन, तो अगर आपने माइक को म्यूट कर दिया तो सामने वाले को आपकी आवाज नहीं जाएगी। और एंड में है कॉल को कट करने का ऑप्शन। अगर आप अपनी वॉच में कॉल को रिसीव नहीं करना चाहते तो आप कॉल के फीचर को ऑफ भी कर सकते हो। आपको जाना है अपने फोन के बीटी सेटिंग्स में, बी पे लॉन्ग टैप कीजिए और यहाँ पे होगा BeatXP Flux, आपको इस पे टैप करना है, आपकी वॉच हो जाएगी डिसकनेक्टेड। तो ऐसे में अगर आपको कोई भी कॉल आएगा तो आपको इस तरीके से शो करेगा। आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो किया जाएगा, आपकी वॉच में होगा Vibration. हालांकि आप इस कॉल को रिसीव नहीं कर पाओगे, कट कर पाओगे, रिसीव करोगे तो रिसीव होगा आपके फोन में, आप देख सकते हो वॉच में रिसीव नहीं होगा। अगर आपको कॉल के फीचर को यूज करना है तो आपको कॉलिंग के फीचर को ऑन करना है, तो जो BeatXP Flux लिखा हुआ है आपको उस पर, अगर आपको कॉल के फीचर को यूज करना है तो आपको BeatXP Flux पे टैप करके करना है कनेक्टेड। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो एसएमएस आ चुका है, वॉच में भी आ चुका है, लेकिन वॉच का डिस्प्ले ऑन होता नहीं है, वॉच करती है वाइब्रेट, आपको डिस्प्ले को ऑन करना पड़ेगा। और ये है एसएमएस, कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो किया जाएगा। हिंदी फॉन्ट सपोर्ट करते लेकिन इमोजी सपोर्ट नहीं करते। और आप यहाँ पे इस तरीके से स्वाइप करके रीड कर पाओगे आपके मैसेज को। आप यहाँ पे एक साथ रीड कर पाओगे छह से सात लाइन, आपको इस तरीके से स्वाइप करना है। अगर आप चाहो तो इसे यहाँ से क्लियर भी कर सकते हो इस तरीके से इस पे टैप करके। अगर आपने यहाँ पे लिखना मिस कर दिया तो आपको जाना है होम पेज पे और आपको करना है स्वाइप अप। आपके शो करेंगे सारे मैसेज यहाँ पे, आपको इसे ओपन करना है, उसे ओपन करके आप रीड कर सकते हो इस तरीके से।
आप देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो व्हाट्सएप आ चुका है, वॉच में भी आ चुका है, लेकिन वॉच का डिस्प्ले ऑन होता नहीं है। आपको डिस्प्ले को मैनुअली ऑन करना पड़ेगा। हालांकि वॉच करती है वाइब्रेट। डिस्प्ले को ऑन करने पे आपको मिलेगा यहाँ पे आपका व्हाट्सएप मैसेज, कॉन्टैक्ट का नाम में नंबर शो किया जाएगा, व्हाट्सएप का आइकन शो होगा ऊपर में, और ये है मैसेज का कंटेंट। इस तरीके से आप उसे रीड कर पाओगे। आप यहाँ पे अपने एक साथ पिछले दस मैसेज को रीड कर पाओगे। अगर आपको सभी को एक साथ क्लियर करना हो तो यहाँ पे है क्लियर ऑल का बटन, सभी को एक साथ क्लियर करने के लिए। आगे है Anti-Lost Reminder, मतलब कि अगर आप इसे ऑन करते हो तो इसका मतलब है कि अगर आपकी वॉच आपके फोन के साथ कभी भी डिस्कनेक्ट होती है तो आपकी वॉच में होगा Vibration और बताया जाएगा कि आपकी जो वॉच है डिस्कनेक्ट हो चुकी है आपके फोन के साथ। आगे है DND, तो अगर आपको DND का यूज करना है तो आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद आपको टाइम को सेट करना है। जो टाइम आप सेट करोगे उस टाइम के दौरान आपकी वॉच में DND काम करेगा। DND काम करेगा मतलब कि आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल्स नहीं आएंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में कोई भी साउंड या Vibration प्ले नहीं होगा। आगे है अलार्म क्लॉक, तो आप जो अपने अलार्म है अपनी वॉच से भी सेट कर सकते हो। हम अपनी वॉच से ही सेट करेंगे। ये है Vibration, तो अगर आपकी वॉच में कोई भी अलर्ट आता है तो आपको Vibration कितनी बार चाहिए आपकी वॉच में, तो ये है उसके लिए ऑप्शन। जैसे कि अगर मैंने यहाँ पे सेट किया है टू टाइम्स, तो अगर कोई भी अलर्ट आएगा तो मेरी वॉच में दो बार होगा Vibration. तो आप अपने हिसाब से एक, दो या तीन टाइम सेट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको Vibration नहीं चाहिए तो आप उसे ऑफ पे भी सेट कर सकते हो। हम करेंगे टू टाइम्स कंफर्म। ये है बैकलाइट, मतलब कि Screen Timeout. तो अगर आप अपनी वॉच के डिस्प्ले को ऑन करोगे तो ये कितने सेकंड के लिए ऑन रहना चाहिए, इसे कहते हैं बैकलाइट। तो यहाँ पे सेट किया गया है फाइव सेकंड्स, मतलब कि अब ये पांच सेकंड के लिए ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ हो जाएगा। तो आप यहाँ पे मैक्सिमम कर सकते हो ट्वेंटी सेकंड तक। लेकिन अगर आपको बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए तो आप यहाँ पे मैक्सिमम करिए दस से पंद्रह सेकंड तक। मैं सेट करूंगा पंद्रह सेकंड। आगे है Raise To Wake, तो अगर आपको इसे यूज करना है तो इसे ऑन कीजिए और यहाँ पे आपको टाइम सेट करना है। जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान ये फीचर काम करेगा। अगर आपको हमेशा के लिए ये फीचर यूज करना है तो टाइम सेट कीजिए zero zero two zero zero. अब इसे ऑन रखने का मतलब क्या होता है, मान लेते हैं आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपने अपनी वॉच को पहना हुआ है, अगर आप अपनी कलाई को ऊपर करोगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगा आपकी वॉच में इस तरीके से। नीचे करोगे तो ऑफ हो जाएगा, ऊपर ऑन नीचे ऑफ। आगे है एच आर सेटिंग्स, मतलब कि ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजरमेंट। तो अगर आपको अपनी वॉच में हार्ट रेट को ऑटोमेटिक सेट करना है तो आपको इसे ऑन करना है। आपको टाइम सेट करना है, जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान आपकी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होगा। और हर कितने टाइम के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होना चाहिए, आप यहाँ पे जो इंटरवल है उसे भी सेट कर सकते हो इस तरीके से। जैसे कि मैंने सेट किया है, मान लेते हैं वन आवर, तो मेरी वॉच में अब हर एक घंटे के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहेगा। लेकिन ऑटोमेटिक सेटिंग्स यूज करने से बैटरी बैकअप काफी कम मिलता है, इसलिए मैं इसे ऑफ रखूंगा। मतलब कि मेरी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर नहीं होगा, लेकिन मैं जब चाहे तब अपनी वॉच में बड़ी आसानी से हार्ट रेट को मैनुअली मेजर कर सकता हूँ जब चाहे तब। आगे है Period Tracker, तो अगर आप एक फीमेल हो और अगर आपको अपने पीरियड को ट्रैक करना हुआ तो आपको इसे ऑन करके अपनी जो सेटिंग्स है यहाँ पे सेट करनी है।
यह है Camera Control, तो आपको इस पर टैप करना है। वाइल यूजिंग दी ऐप पे टैप कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए। आपके फ़ोन में ओपन होगा कैमरा, फिर से अगर आप टैप करोगे तो, और आपकी वॉच में ओपन होगा कैमरा शटर, तो आपको शटर पे टैप करना है। आपके फ़ोन में कैप्चर होगी फोटो। जो भी फोटो आप कैप्चर करोगे आप यहाँ से उसे देख पाओगे और यहाँ से कर पाओगे कैमरा को रोटेट। आगे फोन बुक, तो अगर आप अपने Contacts को सेव करना चाहते हो आपकी वॉच में तो आपको इस पर टैप करना है। प्लस के साइन पे टैप कीजिए। आप एक साथ मैक्सिमम ट्वेंटी Contacts को सेव कर सकते हो। जिस किसी Contacts को आपको सेव करना है आपको उन्हें इस तरीके से करना है सिलेक्ट टिक करके। तो मैंने अपने Contacts को कर लिया सिलेक्ट, आपको करना है डन पे टैप। इनमें से अगर आपको किसी भी Contacts को रिमूव करना हुआ तो आपको ऐसे करना है स्वाइप लेफ्ट और करना है डिलीट के आइकन पे टैप। सेव करने के लिए बैक कीजिए। अब बात करते हैं Profile Settings की, तो आपको मी के टैब पे टैप करना है। प्रोफाइल फोटो पे टैप करके आप यहाँ से अपनी profile photo, nickname, gender, birthday, height, weight और ईमेल आईडी को चेंज कर सकते हो जब चाहे तब इस तरीके से। एंड में सेव करने के लिए कीजिए सेव पे टैप। गोल पे टैप करके आप यहाँ से अपने जो डेली स्टेप गोल है चेंज कर सकते हो जब चाहे तब इस तरीके से कंफर्म कीजिए। और अगर आपको इस डेटा को Google Fit के साथ सिंक करना हुआ तो यहाँ पे सेटिंग्स पे टैप कीजिए और ये है Google Fit, तो आपको इसे ऑन करना है। इस ऐप में आपका जो भी डेटा है, आपका हेल्थ डेटा और एक्टिविटी डेटा, दोनों डेटा आप चेक कर पाओगे अपने Google Fit ऐप में भी। अब बात करते हैं स्टेटस पेज की, तो ये है स्टेटस पेज। आप इस पेज को रिफ्रेश कर सकते हो स्वाइप डाउन करके। यहाँ पे शो करेगा आपका आज का हेल्थ और एक्टिविटी डेटा, जैसे कि आज के आपके स्टेप्स, किलो कैलोरी एनर्जी और आज का डिस्टेंस। और आप अपना जो भी वाइटल मेजर करोगे, जैसे कि आपका heart rate, blood pressure, S P two या स्ट्रेस, तो आप इन डेटा को यहाँ पे चेक कर पाओगे टैप करके डिटेल में इस तरीके से। और ये है स्लीप डेटा, तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में आपका स्लीप डेटा मेजर हो तो आपको सोने के दौरान अपनी वॉच को पहने रखना है। आपका स्लीप डेटा मेजर होगा नाइट टाइम में और जो डेटा है यहाँ पे शो करेगा कि आप कितना टाइम सोए। Deep sleep, light sleep, awake time यहाँ पे शो किया जाएगा। इस वॉच में आपको मिलती है क्राउन बटन, मतलब कि आप इसे प्रेस भी कर सकते हो और इसे घुमा भी सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं प्रेस फंक्शन की, तो अगर आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ है तो उसे ऑन करने के लिए आपको इस पे प्रेस करना है, डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। होम पेज पे होते हुए अगर आप इस पे प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर पाओगे मेन मेनू को, ये है मेन मेनू। और अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको डायरेक्ट आना हुआ होम पेज पे तो आपको इस पे प्रेस करना है डायरेक्ट होम पेज पे आने के लिए। और अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको बैक जाना हुआ स्टेप बाय स्टेप तो आपको इसे स्वाइप करना है राइट में स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। और अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर पाओगे पावर ऑफ मेनू को। आपको टिक पे टैप करना है अपनी वॉच को स्विच ऑफ करने के लिए। मेन मेनू में होते हुए अगर आप इस पे डबल प्रेस करोगे तो आप जो मेनू स्टाइल है उसे चेंज कर सकते हो। ये है मेनू स्टाइल वन, इस पे डबल प्रेस कीजिए। Menu style two, menu style three, menu style four, menu style five. अब बात करते हैं इसके रोटेट फंक्शन की। तो आपको वॉच फेस को चेंज करने के लिए इसे करना है रोटेट इस तरीके से। तो आप रोटेट करके वॉच फेस को चेंज कर पाओगे। इसके अलावा अगर आपको किसी भी मेनू में ऊपर नीचे जाना हुआ, मतलब कि अप डाउन नेविगेट करना हुआ, तो आपको इसे करना है रोटेट इस तरीके से, स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन करने के लिए। होम पेज पे अगर आप स्लाइड डाउन करोगे तो आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर, ऊपर में बैटरी लेवल, डेट और डे शो होगा, सेंटर में शो होगा आज का वेदर, मिनिमम मैक्सिमम। सबसे पहला टोगल है मीडिया आउटपुट को चेंज करने का। तो आप अपने फोन में जो भी मीडिया प्ले करोगे उसका साउंड आपको कहाँ पे प्ले करना है, आपके फोन में या वॉच में, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। अब यहाँ पे फोन का आइकन शो कर रहे हैं, मतलब कि साउंड प्ले होगा फोन में। अगर आप इस पर टैप करोगे, टिक करोगे तो यहाँ पे आइकन शो होगा वॉच का, मतलब कि साउंड प्ले होगा आपकी वॉच में। और ये है स्क्रीन ऑन टाइमर पांच मिनट के लिए, मतलब कि अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपका डिस्प्ले पांच मिनट के लिए ऑन रहेगा। अब ये पांच मिनट तक ऑफ नहीं होगा। फिर ये है अलार्म। तो अलार्म को ऐड करने के लिए इस पर टैप कीजिए, प्लस के साइन पे टैप कीजिए, टाइम सेट कीजिए, A M P M set कीजिए, नेक्स्ट कीजिए। कौन से दिन को आपको अलार्म को प्ले करना है उन दिन को आपको चूज करना है, टिक पे टैप कीजिए। इस तरीके से आप मैक्सिमम पांच अलार्म को ऐड कर पाओगे। आप इस तरीके से अलार्म को ऑन ऑफ कर सकते हो और टैप करके उसके टाइम को चेंज कर सकते हो, या फिर आप इस अलार्म को यहाँ से क्लियर भी कर सकते हो। फिर ये है ब्राइटनेस को सेट करने का ऑप्शन। तो आप यहाँ से ब्राइटनेस को इस तरीके से चेंज कर सकते हो या फिर इस तरीके से भी इसे चेंज कर सकते हो। इसके बाद है क्यूआर कोड। तो आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके ये जो ऐप है BeatXP ट्रैक, इसे डाउनलोड कर सकते हो। हमने पहले ही डाउनलोड कर लिया है। इसके बाद है सेटिंग्स जो हम बाद में देखेंगे। और ये है DND. तो अगर आप DND को ऑन करोगे तो आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल्स नहीं आएंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में कोई भी साउंड या Vibration प्ले नहीं होगा। अब बात करते हैं सेटिंग्स की। तो इसमें सबसे पहले ब्राइटनेस आप यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हो। फिर है पासवर्ड। तो अगर आपको पासवर्ड को ऑन करना है तो टैप कीजिए, ओपन पासवर्ड पर टैप करके आपको पासवर्ड को सेट करना है, फिर से कंफर्म करना है। तो आप यहाँ से पासवर्ड को ऑफ भी कर सकते हो और पासवर्ड को यहाँ से चेंज भी कर सकते हो। तो ये पासवर्ड कब काम करेगा, जब आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ हो जाएगा। डिस्प्ले ऑफ हो चुका है, अगर मैं इसे ऑन करूंगा और वॉच को यूज करना चाहूंगा तो मुझे एंटर करना पड़ेगा पासवर्ड इस तरीके से। ये है DND. तो आप यहाँ से भी DND को ऑन ऑफ कर सकते हो इस तरीके से। इसके बाद है लैंग्वेज। तो लैंग्वेज को अगर आपको चेंज करना हुआ तो सबसे पहले आपको ऑटो सिंक को ऑफ करना है। फिर यहाँ से आप इंग्लिश, हिंदी, बांग्ला यूज कर सकते हो। तो अगर आपको यूज करना है हिंदी तो हिंदी पे कीजिए सिलेक्शन, तब आपको हिंदी यहाँ पे शो किया जाएगा। अगर आपको करना है इंग्लिश को यूज तो ऑटो सिंक को ऑन कीजिए। इसके बाद है थीम, मतलब कि मेनू स्टाइल जो आपने चेंज किया था डबल प्रेस करके, आप यहाँ से भी उसे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आपको मिलेंगे पांच अलग अलग मेनू स्टाइल। तो आपको अगर सेट करना है तो उस पर टिक कीजिए। इसके बाद है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। हालांकि इस वॉच में एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, फिर भी आप इस वॉच में एओडी का यूज कर सकते हो। तो आपको इसे ऑन करना है। आपको मिलेंगे दो स्टाइल, डिजिटल और पॉइंटर। अगर मैंने सेट किया डिजिटल पे तो जब भी आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ होगा आपको इस तरीके से जो क्लॉक स्टाइल है शो की जाएगी और ये हमेशा के लिए शो की जाएगी। लेकिन इसमें आपको मिलता है एलसीडी डिस्प्ले, मतलब कि बैटरी ड्रेनिंग काफी ज्यादा होगा। और अगर आप सेट करोगे पॉइंटर डायल पे तो आपको इस तरीके से क्लॉक स्टाइल शो की जाएगी। क्यूआर कोड का ऑप्शन हम देख चुके हैं। इसके बाद है सिस्टम मेनू में रिबूट, स्विच ऑफ और फैक्ट्री रीसेट करने का ऑप्शन। होम पेज पे अगर आप स्वाइप लेफ्ट करोगे तो आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट, जैसे कि सबसे पहले है आज की एक्टिविटी, आज के स्टेप्स, डिस्टेंस और किलो कैलोरी एनर्जी। इसके बाद है हार्ट रेट को मेजर करने का ऑप्शन, फिर इसके बाद है एस पी ओ टू को मेजर करने का ऑप्शन। इसके आगे है स्ट्रेस मेजरमेंट, तो ऑटोमेटिकली आपका स्ट्रेस यहाँ पे होगा मेजर। इसके आगे है प्लस का साइन, जो शॉर्टकट से आप उन्हें ऐड कर पाओगे। तो प्लस के साइन पे टैप कीजिए, जिसे ऐड करना है उसके सामने मिलेगा आपको प्लस का साइन, उससे इस तरीके से आपको ऐड करना है। अगर आपको इनमें से किसी को भी रिमूव करना हुआ तो माइनस के साइन पे टैप कीजिए। अब मैंने सभी शॉर्टकट्स को ऐड कर दिया है, जैसे कि यहाँ पे है अब वेदर, अभी फिलहाल कितना वेदर है आज का मिनिमम मैक्सिमम और आने वाले अगले तीन दिन का वेदर आपको शो करेगा मिनिमम मैक्सिमम। और यहाँ पे है विंड स्पीड, ह्यूमिडिटी और रेनफॉल। इसके आगे है म्यूजिक प्लेयर, तो प्ले कीजिए। अगर आपकी वॉच में म्यूजिक प्ले नहीं हुआ तो आपको अपने फोन में म्यूजिक प्लेयर को ओपन करना है, म्यूजिक को प्ले करना है। प्रीवियस, नेक्स्ट, आप यहाँ से वॉल्यूम को भी एडजस्ट कर सकते हो इस तरीके से। जो म्यूजिक है प्ले हो रहा है आपके फोन में, अगर आप चाहते हो म्यूजिक प्ले हो मेरी वॉच में तो आपको इस फोन के आइकन पे टैप करना है। अब अगर प्ले करोगे आप तो यहाँ पे वॉच का आइकन शो कर रहा है, मतलब कि वॉच में होगा म्यूजिक प्ले। तो यहाँ पे जो आइकन शो करेगा उस डिवाइस पे आपका म्यूजिक प्ले होगा। इस तरीके से आप जो मीडिया आउटपुट है यहाँ से चेंज कर सकते हो, phone to watch, watch to phone. फिर इसके आगे है स्लीप डेटा। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में आपका स्लीप डेटा मेजर हो तो आपको सोने के दौरान अपनी वॉच को पहने रखना है। तो यहाँ पे शो करेगा आपका स्लीपिंग टाइम और लाइट स्लीप, डीप स्लीप का टाइम। होम पेज पे अगर आप स्वाइप राइट करोगे तो आपको मिलेगा कॉल का फीचर। सबसे पहले है कॉन्टैक्ट, जो भी Contacts आपने ऐड किया आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगे। अगर आपको इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट को कॉल करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है इस तरीके से। यह है कॉल हिस्ट्री, तो आपके पिछले जो भी कॉल्स होंगे यहाँ पे शो करेंगे इस तरीके से। अगर आप चाहो तो इन्हें यहाँ से क्लियर भी कर सकते हो। और अगर आपको इनमें से किसी को भी फिर से कॉल करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है फिर से कॉल करने के लिए। डायल पैड के जरिए आप किसी भी नंबर को डायल करके कॉल कर सकते हो इस तरीके से। अब बात करते हैं मेन मेनू की, तो आपको इस पे प्रेस करना है। यह है मेन मेनू। हम मोस्ट ऑफ मेनूज को देख चुके हैं ऑलरेडी। जो बाकी है वो है स्पोर्ट, मतलब कि वर्कआउट मोड। तो यहाँ पे आपको शो करेंगे दस वर्कआउट मोड। हालांकि आप यहाँ पे और एक्स्ट्रा फिफ्टीन वर्कआउट को ऐड कर पाओगे, मतलब कि टोटल होंगे ट्वेंटी फाइव वर्कआउट मोड। तो आपको एडिट पे टैप करना है, नीचे प्लस के साइन पे टैप कीजिए, जिसे ऐड करना है उसकी कैटेगरी को ओपन कीजिए। ऐड करने के लिए इस तरीके से टिक कीजिए सर्कल में और फिर आपको करना है टिक पे टैप।
बैक जाइए तो आपने जो भी ऐड किए यहाँ पे नीचे शो करेंगे। अगर आपको इनमें से किसको भी स्टार्ट करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है स्टार्ट करने के लिए। यहाँ पे शो होगा आपका real time heart rate, steps, kilo calorie energy और ये है वर्कआउट टाइम। इसके अलावा आप यहाँ पे एसपीएम मतलब कि स्टेप्स पर मिनट को भी चेक कर पाओगे। स्टॉप करने के लिए इस पे प्रेस कीजिए, ये हो चुका है पॉज, रिज्यूम कीजिए और इसे कीजिए इस तरीके से एंड। अगर आप चाहते हो आपका वर्कआउट डेटा सेव हो तो आपको मिनिमम एक मिनट के लिए वर्कआउट करना है और जो भी आपका वर्कआउट रिकॉर्ड होगा अगर आपको चेक करना हुआ तो यहाँ पे शो होगा रिकॉर्ड में, यहाँ पे आप अपने वर्कआउट रिकॉर्ड को चेक कर पाओगे। आप इस वॉच में बीपी भी मेजर कर पाओगे, तो ये है ब्लड प्रेशर, आपको प्ले करना है, आपका एसबीपी डीबीपी यहाँ पे शो होगा। इसके अलावा कैमरा, तो कैमरा का फंक्शन तभी काम करेगा जब आपके फोन में BeatXP track app open होगा, तो इसे ओपन कीजिए, फिर आपको इस पर टैप करना है, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा, फिर आप टैप करके आपके फोन में फोटो कैप्चर कर पाओगे इस तरीके से। फिर ये है फाइंड माई फोन, तो आप इस फीचर के जरिए अपने फोन को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपने फोन को कहीं पर रख दिया है, आपको नहीं मिल रहा है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपके फोन में रिंग बजेगी। अगर आपका फोन साइलेंट पे होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी। आपको इस पर टैप करके इस तरीके से प्ले करना है। स्टॉप करने के लिए स्टॉप कीजिए, बैक जाइए। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। फिर ये है स्टॉप वॉच, टाइमर और ये है ए आई वॉइस। तो आपके फोन में अगर गूगल असिस्टेंट या सीरी है तो उसका यूज आप कर पाओगे। आपको इस पर टैप करना है, फिर से टैप कीजिए। How is the weather today.
It'll be partly cloudy, with a high of 33 and a low of 28.
फिर इसके बाद है गेम, तो आपको यहाँ पे मिलता है एक गेम स्टारशिप बैटल। कैल्सी का भी ऑप्शन दिया गया है, तो आप यहाँ पे कैल्सी का भी यूज कर सकते हो। कैलेंडर का भी फीचर आपको मिल जाता है, तो आप यहाँ पे इस तरीके से कैलेंडर को चेक कर सकते हो और मंथ को भी चेंज कर सकते हो एरो पे टैप करके इस तरीके से। दोस्तों तो ये था beatxp flux smartwatch का फुल सेटअप गाइड। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।